Hello drama fans, welcome back. आज का एपिसोड बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज युवैन सिंगर से अपने प्यार का इजहार करेगा। तो इसीलिए आज के एपिसोड को आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर आपने इसके प्रीवियस एपिसोड्स नहीं देखे हैं तो प्लीज़ जाइए मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और सभी एपिसोड के लिंक आपको वहीं मिलेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो प्रीवियस एपिसोड में हमने देखा था कि लियांग प्रिंस युवैन को बताता है कि अगर हमें जिंगैर को बचाना है तो हमें आफ्टर लाइफ कैंप के सुपरवाइज़र को ढूंढना होगा और वो एक बहुत ही मिस्टीरियस पर्सन है जिसके बारे में किसी को कुछ नहीं पता, लेकिन झाओ नाम का एक इंसान है जो इस काम में आपकी मदद कर सकता है। तो युवैन लियांग प्रिंस से कहता है कि ठीक है, मैं इस काम को करने के लिए अभी निकलता हूँ और जिंगैर को तुम्हारी ज़िम्मेदारी पर छोड़ कर जा रहा हूँ, लेकिन ध्यान रखना उसके साथ कुछ भी ऐसा वैसा करने की कोशिश मत करना। इसके बाद यूएन यूकी से झाओ नाम के उस इंसान के बारे में सब कुछ पता लगाने के लिए कहता है। इसके बाद यूकी आफ्टर लाइफ कैंप के बारे में इंफॉर्मेशन लेकर आता है और अपने साथ एक और आदमी को लेकर आता है जो यूएन को बताता है कि आफ्टर लाइफ कैंप का जो सुपरवाइज़र है वो बहुत मिस्टीरियस है। यहाँ तक कि आफ्टर लाइफ कैंप में काम करने वाले लोग भी सुपरवाइज़र के बारे में ज़्यादा नहीं जानते। ये लोग बहुत ही फ्री होते हैं, ये अपनी ज़िंदगी खुद चूज़ करते हैं। ये बहुत ही अमीरी का जीवन भी बिता सकते हैं या बहुत ही गरीब बनकर भी रह सकते हैं। इनकी आइडेंटिटी पूरी तरह से हिडन होती है। इनका इनके सुपरवाइज़र के साथ जो रिश्ता होता है वो एक तरफा होता है। इन्हें सिर्फ इनका टास्क दिया जाता है और उसके बदले पैसे दिए जाते हैं। इसके बाद वो यूएन को रिटर्न में कुछ जानकारी देता है, जिसके बाद यूएन कहता है कि ये जानकारी काफ़ी है उन लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए। इसके बाद अगले सीन में लियांग प्रिंसेस को दिखाया जाता है। लियांग प्रिंसेस ने एक ऐसी लेडी को कैद करके रखा हुआ है जिसके ऊपर जिंगर की माँ यानी कि लियू ही की मौत का इल्ज़ाम है और ये लेडी भी आफ्टर लाइफ कैंप को ही बिलोंग करती है। लियांग प्रिंसेस ने इसको अभी तक इसलिए कैद करके रखा हुआ है क्योंकि वो इससे लियू ही की बेटी के बारे में जानना चाहती है। लियू ही की बेटी मतलब हमारी जिंगैर। इस लेडी को आफ्टर लाइफ कैंप के लोगों ने जब जिंगैर की माँ को मारने का काम सौंपा था तो इसने लास्ट मोमेंट पर अपना इरादा बदल दिया था और जिंगैर की माँ की मदद की थी, इसलिए आफ्टर लाइफ कैंप के लोग इसे ढूंढ रहे हैं। लियांग प्रिंसेस इसे धमकी देती है कि अगर तुमने लियू ही की बेटी के बारे में मुझे जानकारी नहीं दी तो मैं तुम्हें आफ्टर लाइफ कैंप के लोगों को सौंप दूंगी और तुम भी जानती हो कि इसके बाद तुम्हारा क्या हाल होगा, तुम्हारी पूरी ज़िंदगी दर्द में बीतेगी। उधर दूसरी ओर यूकी बहुत मेहनत के बाद झाओ नाम के उस आदमी को पकड़ लेता है जो आफ्टर लाइफ कैंप के लिए काम करता है।
इसके बाद युवैन उसे चॉइस देता है कि तुम्हारे पास दो ऑप्शन हैं, या तो तुम मेरे हाथों मारे जाओ और या तो फिर तुम हमारी मदद करो और मैं तुम्हारी शादी उस लेडी से करा दूंगा जिससे शादी करने के लिए तुमने उसके पति को भी मार दिया है। दूसरी ओर वो लेडी भी लियांग प्रिंसेस की धमकियों से डरकर उसकी मदद करने के लिए तैयार हो जाती है, लेकिन वो उससे कहती है कि मैं सच में ल्यूही की डॉटर के बारे में कुछ भी नहीं जानती हूँ। उसके बारे में अगर आपको जानना है तो आपको आफ्टर लाइफ कैंप के सुपरवाइज़र से मिलना होगा, उसे ढूंढना होगा और वही आपके सारे सवालों का जवाब दे सकता है। और अगर आप आफ्टर लाइफ कैंप के सुपरवाइज़र को नहीं ढूंढ सकती तो आपको आफ्टर लाइफ कैंप जाना होगा। वहाँ आपको एक लॉग बुक मिलेगी जिसमें वो सारी इंफॉर्मेशन बंद है जो आपको चाहिए। ये सुनकर लियांग प्रिंसेस उस लॉग बुक को ढूंढने के लिए आफ्टर लाइफ कैंप का मन बना लेती। उधर झाओ भी युवेन की बात मान लेता है और उसकी मदद करने के लिए आफ्टर लाइफ कैंप के खिलाफ जाने के लिए तैयार हो जाता है। उसकी मदद से युवेन आफ्टर लाइफ कैंप की तरफ जंगलों में निकल जाता है। वो लोग पेड़ के पीछे से छिप के देख रहे होते हैं, तभी उन्हें मास्क लगाए एक आदमी दिखाई देता है और वो समझ जाते हैं कि यही आफ्टर लाइफ कैंप का सुपरवाइज़र है। युवेन के साथ साथ लियांग प्रिंसेस भी लॉग बुक की खोज में आफ्टर लाइफ कैंप की तरफ निकल जाती है। कैंप में उस वक्त आफ्टर लाइफ के सभी लोगों का कंपटीशन चल रहा होता है जिसमें कोई एक ही विनर होता है। ये एक तरह से जीवन और मौत का कंपटीशन होता है। लियांग प्रिंसेस के पास कैंप में अंदर जाने के लिए आइडेंटिटी प्रूफ होता है, इसलिए वो आसानी से अंदर एंट्री पा लेती है। दूसरी ओर युवैन भी किसी न किसी तरह से वहाँ की एंट्री का पता लगाकर आफ्टर लाइफ कैंप में अंदर घुस जाता है। अंदर घुसते ही युवैन पर आफ्टर लाइफ कैंप की ही जो एक फीमेल स्पाई होती है वो हमला कर देती है और युवैन उसको अपनी गिरफ्त में ले लेता है। इसके बाद युवैन उसके सामने दो शर्तें रखता है कि या तो तुम मेरे हाथों मारी जाओगी और या फिर तुम मुझे उस जहर का एंटीडोट दे दो जो जिंगैर को दिया गया है, उसके बाद मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। लेकिन वो लड़की उसे कहती है कि उसके पास किसी भी जहर का एंटीडोट नहीं है, सारे एंटीडोट कैंप के सुपरवाइज़र के पास हैं। युवैन उसकी मदद से कैंप के सुपरवाइज़र के रूम की तरफ पहुंच जाता है। अंदर घुसते ही युवैन सुपरवाइज़र पर हमला कर देता है और उसे अपने कब्जे में ले लेता है और उससे उस जहर के एंटीडोट के बारे में पूछता है, लेकिन इससे पहले कि सुपरवाइज़र कुछ पता पाता उसकी मौत हो जाती है क्योंकि उसको पहले से ही जहर दे दिया गया था। ये देखकर युवैन निराश हो जाता है। उसे लगता है जैसे उसकी सारी मेहनत बेकार हो गई, लेकिन तभी उसकी नज़र एक प्लांट पर पड़ती है जिसमें छोटे-छोटे फ्लावर खिल रहे होते हैं। उस फ्लावर प्लांट को मूव करते ही एक सीक्रेट अलमारी खुल जाती है जिसके अंदर कई सारे एंटीडोट होते हैं। युवेन जाकर उनको चेक करता है और उसे वो वाला एंटीडोट मिल जाता है जिसकी उसे तलाश थी।
इसके बाद युवैन उन लोगों से कहता है कि तुम्हारे मास्टर को मैंने जान से मार दिया है, इसलिए अब तुम सब लोग फ्री हो और तुम लोग जहाँ चाहो जा सकते हो, लेकिन तुम्हें एक वादा करना होगा कि तुम यहाँ से बाहर निकलकर किसी को भी नुकसान नहीं पहुँचाओगे और ना ही किसी की जान लोगे। लेकिन वो फीमेल स्पाई वहाँ से जाने से मना कर देती है और युवैन से कहती है कि बचपन से इस कैंप के अंदर मैंने सिर्फ लोगों की जान लेना सीखा है और यहाँ से बाहर निकलकर मैं क्या करूँगी मुझे नहीं पता, इसलिए मैं आपको फॉलो करना चाहती हूँ। तभी वहाँ लियांग प्रिंसेस आ जाती है और युवैन पर हमला कर देती है और दोनों एक दूसरे से फाइट करने लगते हैं। फाइट करते करते ही युवैन के पास जो टॉय बर्ड होती है वो नीचे ज़मीन पर गिर जाती है और उसे देखकर लियांग प्रिंसेस एकदम भावुक हो जाती है और वो युवैन से फाइट करना उसी वक्त बंद कर देती है। युवैन लियांग प्रिंसेस के ऊपर तलवार रख देता है, लेकिन प्रिंसेस उस पर अटैक नहीं कर पाती है। तभी प्रिंसेस की एक मेड आती है और उसको वहाँ से ले जाती है। इसके बाद लियांग प्रिंसेस बाहर आ जाती है और रोने लगती है और खुद को अकेला छोड़ने के लिए कह देती है। ऐसा वो इसलिए करती है क्योंकि बचपन से ही इस टॉय बर्ड के साथ मैसेज के थ्रू वो जिस लड़के से बात करती थी, आज उसे पता चल गया था कि वो लड़का कोई और नहीं बल्कि युवैन ही था। हो सकता है कहीं ना कहीं वो युवैन को पसंद भी करती हो। उधर युवैन जिंगर के लिए एंटीडोट लेकर पहुंच जाता है और जिंगर को एंटीडोट दे दिया जाता है। नेक्स्ट मॉर्निंग जब जिंगर के रूम में युवैन पहुंचता है तो उसे वह जिंगर दिखाई नहीं देती और वो परेशान हो जाता है। अभी वहाँ लियांग प्रिंस आ जाता है और उससे कहता है कि उसे ढूंढना बेकार है क्योंकि वो यहाँ से जा चुकी है। युवैन के पूछने पर लियांग प्रिंस उसे बताता है कि वो और कहाँ जा सकती है, वो येन के पास ही गई होगी क्योंकि वो उसे बहुत पसंद करती है और हमें उसे जाने देना चाहिए, वैसे भी उसे कोई नहीं रोक सकता। जो मेडिसिन तुमने जिंगैर के लिए भेजी थी वो उसने खा ली थी और उसके बाद वो ठीक हो गई थी, उसके बाद उसका यहाँ रुकने का कोई काम नहीं था। तुम चाहे जो कर लो, लेकिन वो येन को ही पसंद करती है और वो अब जा चुकी है। ये सुनते ही युवैन बहुत ही भारी मन से जिंगैर के रूम से बाहर आता है, लेकिन जैसे ही वो वहाँ से बाहर आता है उसे अपने सामने जिंगैर मुस्कुराती हुई दिखाई देती है। युवैन एक पल के लिए जिंगैर को देखकर शॉक हो जाता है, जैसे उसे विश्वास ही नहीं हो रहा हो कि जिंगैर उसके लिए वापस आ गई है। वो अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाता और जिंगैर को अपने सीने से लगा लेता है और बहुत देर तक वो दोनों इसी तरीके से रहते हैं। जिंगैर भी खुद को छुड़ाने की बिल्कुल कोशिश नहीं करती, जैसे वो भी इस पल का इंतजार कर रही हो। इसके बाद वो दोनों बैठे होते हैं और अब जिंगैर काफ़ी हद तक युवैन की फीलिंग्स को शायद समझ चुकी होती है, इसलिए वो युवैन से कहती है कि अब जब मैं यहाँ से यानबई वापस चली जाऊँगी तो शायद हम दोनों की मुलाकात बैटल फील्ड में होगी और उस वक्त मेरे लिए तुम्हारा सामना कर पाना आसान नहीं होगा। तो युवैन उससे कहता है कि इस बात के अलावा क्या और कोई बात नहीं है जो हम दोनों आपस में कर सकें। तो जिंगैर कहती है कि इसके अलावा हम दोनों के बीच में बात करने के लिए बचा ही क्या है।
इसके बाद युवैन ये कहकर जाने लगता है कि तुम ठीक कहती हो, मैं ही गलत था, मैंने ही पता नहीं अपने दिल में क्या क्या सोच लिया था। भी जिंगर उसे पीछे से रोकती है और युवैन से कहती है कि यैन ने और मैंने जो कदम उठाया है, इसके लिए हमने बहुत तैयारियाँ की थी और अब हम इतना आगे बढ़ चुके हैं कि मैं पीछे नहीं लौट सकती। वो यानबई में अकेला है। मैं जानती हूँ कि उसे बहुत तरह की मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा होगा। उसे मेरी ज़रूरत है और इस कदम पर मैं उसका साथ नहीं छोड़ सकती। युवैन कुछ नहीं बोलता, वो एकदम शांत होकर जिंगर की बातों को सुनता रहता है, जैसे उसके दिल ही दिल में कुछ टूट रहा हो। और जब वो जिंगर की बातों को और ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर पाता तो उसे अपनी फीलिंग्स का एहसास कराने के लिए उसे अचानक किस कर लेता है और वो दोनों बहुत देर तक इसी तरह रहते हैं। और इसके बाद वो जिंगैर से बहुत इमोशनल होकर कहता है कि तुम हमेशा यैन के बारे में सोचती हो, लेकिन मुझे भी तुम्हारी ज़रूरत है, क्या तुम इसे फील कर सकती हो? इसके बाद वो जिंगैर को छोड़कर रूम से बाहर चला जाता है और बाहर जाकर शराब पीने लगता है। इसके बाद युवैन सोने की कोशिश करता है, लेकिन वो सो नहीं पाता क्योंकि उसके ख्यालों में सिर्फ जिंगैर होती है। दूसरी ओर जिंगैर भी बहुत उदास होती है क्योंकि वो समझ नहीं पाती कि वह यान का साथ दे या युवैन की फीलिंग्स का सम्मान करे। तभी उसके पास लियांग प्रिंस पहुंचता है और उसे खाने के लिए बोलता है, लेकिन जिंगैर खाने से मना कर देती है। तो लियांग प्रिंस उसे समझाने लगता है और कहता है कि तुम्हारे पास ज़िंदगी ने कई रास्ते दिए थे, लेकिन तुम बहुत बुद्धू लड़की हो, तुमने सबसे मुश्किल रास्ते को अपने लिए चुना है। अब मैं तुमसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, क्या तुम्हें खुद पर विश्वास है? जिंगैर तुरंत जवाब देती है, ऑफ कोर्स मुझे खुद पर पूरा विश्वास है। फिर लियांग प्रिंस उससे पूछता है, और क्या तुम्हें यैन पर भरोसा है? इस बार थोड़ा सोचने के बाद जिंगैर हाँ में जवाब देती है। तो प्रिंस उससे कहता है, तो फिर चिंता मत करो, अगर तुम्हें यैन पर भरोसा है तो अपने मुश्किल रास्ते को आसान बनाने की कोशिश करो और युवैन के बारे में मत सोचो, क्योंकि युवैन के जो घाव हैं वो वक्त भर देगा। युवैन ने अपनी ज़िंदगी में ज़्यादा लड़कियों को नहीं देखा है, इसलिए वो तुम्हें पसंद करने लगा। मुझे पता है समय के साथ सब ठीक हो जाएगा। लियांग प्रिंस की बातों से जिंगैर के मन को तसल्ली मिलती है और उसके मुरझाए हुए चेहरे पर एक स्माइल खिलने लगती है। उधर जूली आर्मी को येनबेई में एक्सेप्ट नहीं किया जाता है और कमांडर जियांग को लगता है कि ये सिटी उनके लिए खतरे से खाली नहीं है, इसलिए उन्हें जल्दी से शहर को छोड़ देना चाहिए। लेकिन वो सभी लोग एक बार अपने परिवार को देखने के लिए निकलते हैं और वो लोग आपस में डिसाइड करते हैं कि दो घंटे के अंदर वो सभी लोग अपनी फैमिली को देखकर वापस यहीं मिलेंगे। सभी लोग छिप छिप के अपने परिवार वालों को देखने लगते हैं, जिनमें से एक की बीवी अपने बेटे को समझा रही होती है कि जल्दी ही उसके डैडी उनसे मिलने के लिए वापस आएंगे।
वहीं दूसरी ओर जूली कमांडर जियांग के फादर जो कि वेपन्स बेचा करते थे, उनको सभी लोग इस बात का ताना देते थे कि उनका बेटा गद्दार निकला और यानबे की रक्षा नहीं कर पाया। अपने पिता की ऐसी हालत देखकर जियांग की आंखों में भी आंसू आ जाते हैं, जो कि दूर से ही ये सब देख रहा होता है। वहीं जूली आर्मी के एक और सैनिक को अपने घर पर जाके पता चलता है कि अब उसकी माँ की मौत हो चुकी है और उसके परिवार वाले इसका जिम्मेदार उसे ही मानते हैं, इसलिए वो बहुत ज़्यादा दुख से भर जाता है और आत्महत्या कर लेता है। तभी जूली आर्मी के पास जनरल चैंग का भेजा हुआ एक आदमी आता है, जो उनसे कहता है कि तुम लोगों को नॉर्थ गेट की तरफ एस्कॉर्ट करने का ऑर्डर दिया गया है। वो आदमी जूली कमांडर से बहुत ही गंदे तरीके से बात करता है और पूरी जूली आर्मी की इंसल्ट करता है, जिससे नाराज होकर जियांग उस पर अटैक कर देता है, जिससे कि वो सैनिक ये कहकर भागता हुआ जाता है कि जूली आर्मी रिबेलियन हो चुकी है और ये खबर जनरल चैंग तक पहुंचानी होगी। तभी जियाओ अपने आदमियों से कहता है कि अब ये जगह हमारे लिए बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है, हमें जल्दी ही यहाँ से भागकर कहीं और जाना होगा। दूसरी ओर येनबेई में येन के जनरल उसे खबर देते हैं कि उनके पास खाना खत्म हो चुका है और हथियारों की भी बहुत कमी है, जिससे कि वो वेई आर्मी का सामना नहीं कर सकते। जनरल चैंग भी येन से कहता है कि हमें एडवांस में ही प्रिपरेशन करनी होगी, क्योंकि वेई आर्मी किसी भी वक्त हम पर हमला कर सकती है। इसके बाद वो सभी जनरल्स अपने अपने तरीके बताने लगते हैं और एक दूसरे को नीचे गिराने की कोशिश करने लगते हैं, साथ ही एक दूसरे पर कीचड़ भी उछालने लगते हैं। ये देखकर येन को गुस्सा आ जाता है और वो वहाँ से उठकर चला जाता है। वो अपने पिता के यूनिफॉर्म के पास जाता है और बहुत उदास मन से कहता है कि अब हमारी यानबेई पहले जैसी नहीं रही। जिस यानबेई को मैं छोड़कर गया था वहाँ बहुत शांति थी, वहाँ बहुत प्यार था, लेकिन अब यहाँ लोगों में ना शांति है और ना ही एक दूसरे के प्रति सम्मान है। ये लोग तो मेरे आने से भी खुश नहीं हैं। दूसरी ओर वेई स्टेट में एम्परर युआन जी और वेई शुए को बुलाकर उन्हें येनबेई पर अटैक करने का ऑर्डर देता है और सभी रिबेलियंस को ख़त्म करने का ऑर्डर देता है। ये खबर येन के पास भी पहुंच जाती है कि वेई आर्मी अपने दो जनरल्स के साथ येनबेई पर अटैक करने के लिए निकल चुकी है। तो येन भी अपने सभी लोगों से कहता है कि हमें जल्दी ही निकलना होगा और तुम लोगों को मेरे साथ फाइट करने के लिए रेडी रहना होगा। जहां एक तरफ वेई शुए अपनी सेना के साथ निकल चुका था, वहीं येन भी अपनी सेना के साथ अटैक के लिए बिल्कुल तैयार था। यूएन को भी ये खबर मिलती है कि वेई शुए यूएन जी के साथ निकल चुका है, वहीं दूसरी ओर येन ने भी अपनी सेना तैयार कर ली है। इसके बाद यूएन जब मैप को चेक करता है तो वो समझ जाता है कि चेंगन सिटी अब खतरे में है, क्योंकि येन को हराना इतना आसान नहीं है। इसके बाद वो भी अपने लोगों को ऑर्डर देता है कि हमें कैसे भी करके आज रात तक चेंगन सिटी वापस पहुंचना होगा। दूसरी ओर झोंगयू के साथ जिंगेर येनबेई वापस लौट रही होती है तो रास्ते में वो देखती है कि एक आदमी एक छोटे बच्चे को बुरी तरह से मार रहा होता है। वो जनरल फैंग से कहती है कि जाओ और जाकर इस मैटर को सुलझाओ। इसके बाद वो उस बच्चे की मदद करती है और उसे ये देखकर बहुत शांति मिलती है। कहीं ना कहीं उसके मन में भी ये था कि शायद येनबेई उतना अच्छा भी नहीं जितना अच्छा येन ने उसे बताया था।
इसके बाद एम्परर अपने बेटे जियांग को बुलाता है और उसे बताता है कि इस वक्त हम बहुत मुसीबत में हैं, क्योंकि मैंने दो सौ हज़ार सैनिकों को वेशुए के साथ भेज दिया था और एक सौ पचास हज़ार सैनिक कैपिटल की रक्षा के लिए रखे थे, लेकिन किसी ने कमांडर टैली को चुरा लिया और उन सभी एक सौ पचास हज़ार सैनिकों को ट्रांसफ़र कर दिया है, इसलिए अब हम यहाँ पर हमारी रक्षा के लिए कोई नहीं है। अब अगर यैन चाहे तो वो डायरेक्ट चेंगन पर अटैक भी कर सकता है। तो जियांग उससे कहता है कि ये तो वास्तव में बहुत चिंता की बात है, मैं अभी जाता हूँ और कमांडर टैली को ढूँढने की कोशिश करता हूँ और पता लगाता हूँ कि उसे किसने चुराया था। इसके बाद प्रिंसेस जियांग को खबर मिलती है कि प्रिंसेस शुनैर पैलेस से गायब हैं। वो इन सभी बातों को जोड़ के देखता है तो उसे पता चल जाता है कि कमांडर टैली किसी और ने नहीं बल्कि प्रिंसेस शुनैर ने ही चुराई है। ये खबर जब शुनैर की मदर रॉयल कॉन्क्यूबाइन तक पहुंचती है तो उनका भी दिमाग खराब हो जाता है कि शुनैर आखिर करना क्या चाहती है और उसने कमांडर टैली क्यों चुराई। लेकिन सॉन्ग को इस बात पर कोई सरप्राइज नहीं होता। वो कहता है कि शुनैर जो भी कर रही है वो सब कुछ ठीक है। उधर यूकी यूएन के पास आता है और उससे रिक्वेस्ट करता है कि हम बहुत समय से यात्रा कर रहे हैं और अभी हमें आगे बहुत लंबा जाना है, इसलिए आप थोड़ा आराम कर लीजिए। तभी यूएन के पास सेवेंथ प्रिंसेस का एक लेटर आता है और उस लेटर को पढ़कर वो परेशान हो जाता है और अपने से कहता है कि हमें जल्दी ही चेंगन सिटी रात तक ही पहुँचना होगा। वहीं जियाओ के आदमी उससे कहते हैं कि जिंगेर अब यानबई पहुंच चुकी है, अगर हम उससे कहें तो वो हमारी मदद कर सकती है और वो यान को समझा सकती है कि हम लोग गद्दार नहीं हैं। लेकिन जियाओ कहता है कि हम ऐसा नहीं कर सकते, उन दोनों का रिश्ता बहुत पुराना है और मुझे नहीं लगता है कि हमारी वजह से हमें उनके रिश्ते में कोई दरार डालनी चाहिए। और तभी उसे खबर मिलती है कि यान की आर्मी और वेई शुए की आर्मी अटैक के लिए बिल्कुल तैयार हैं। इसी के साथ आज का एपिसोड ख़त्म हो जाता है। नेक्स्ट एपिसोड में हम देखेंगे कि इस वार का अंजाम क्या होता है, कौन जीतता है और कौन हारता है, यूएन किसकी मदद करता है। तो अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो बने रहिए मेरे साथ, मिलेंगे अगले एपिसोड में। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। So wait for the next episode. Till then, tata, bye bye, sayonara.